दोस्तों, आज मैं जिस मेडिसिन के बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ वो होम्योपैथी की one of the most powerful medicine है। यानी सिर से लेकर पांव तक होम्योपैथी में किसी भी अगर बीमारी को जड़ से मिटाना हो, जड़ से ठीक करना हो, तो इस दवा का होम्योपैथिक डॉक्टर्स द्वारा बहुत ही सफलतापूर्वक इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, मेरा नाम है DrNamrata Srivastava, आपकी सेहत की दोस्त। स्वागत करती हूं आप सभी का होम्योपैथिक परिवार में और आज आपको जानकारी दूंगी मेडिसिन Lycopodium Clavatum के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन को दबाइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है और आप जानेंगे कि होम्योपैथी में कितनी ज्यादा इफेक्टिव मेडिसिन हैं जो किसी भी बीमारी की जड़ को खत्म कर देती हैं। यानी कुछ ऐसी बीमारियां जो लंबे समय से आपके बॉडी में जगह बनाए हुए हैं, कहीं ना कहीं उन्होंने ऐसी एक डीप सीटेड उन्होंने एक पैथोलॉजी को पकड़ लिया है जिसकी वजह से वो बीमारी आपका पीछा नहीं छोड़ रही। ऐसी स्थिति में Lycopodium Clavatum नाम से जो homeopathic medicine है, इसका बहुत ही मार्वलस यूज देखा जाता है होम्योपैथी में। इससे बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियां, चाहे वो कैंसर तक की बीमारी हो, अगर लक्षण के मिलान के अनुसार यानी सिम्टम सिमिलैरिटी के आधार पर दिया जाता है तो बीमारी चाहे कोई भी हो, ये उसको जड़ से मिटाने की क्षमता रखती है। सबसे पहली चीज जो हमें Lycopodium के पेशेंट में देखने को मिलती है, यानी जो सबसे पिक्यूलियर चीज देखने को मिलती है, अगर हमारी चैम्बर में भी कोई पेशेंट एंटर कर रहा है तो हम उसको देख के बता सकते हैं कि ये Lycopodium है या नहीं। इसकी सबसे बड़ी खासियत होती है कि इनकी जो बनावट होती है, इनका जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो लीन थिन होता है, यानी ये थोड़े से दुबले पतले कद काठी के होते हैं। ऊपर का हिस्सा यानी कि बॉडी के ऊपर का जो चेस्ट पोर्शन होता है ये थोड़ा पतला होता है, जबकि जो नीचे का जो पोर्शन होता है ये फैटी और फ्लैबी होता है। यानी अगर आप कह सकते हैं तो पियर शेप्ड बॉडी इनकी होती है और ये काफी दुर्बल दिखाई देते हैं। लेकिन इनकी खासियत एक और भी बहुत बड़ी है, ये दिमाग के बहुत तेज हैं, यानी इंटेलेक्चुअली कीन है, लेकिन केवल देखने में ये पतले दुबले आपको दिखाई देते हैं। इमेसिएशन यानी कि ऐसे लगता है कि शरीर की मांसपेशियां खत्म होती जा रही हैं, लेकिन दिमाग दुरुस्त है। ऐसे पेशेंट्स को Lycopodium दिया जाता है और काफी अच्छा सूट भी करता है। इसकी और सबसे बड़ी खासियत जो इसका गाइडिंग सिम्टम माना जाता है Lycopodium का, वो है राइट साइडेड कंप्लेंट। अगर किसी व्यक्ति को कोई भी प्रॉब्लम हो रही है वो हमेशा राइट साइडेड में हो रही है, यानी शरीर के हमेशा दाहिनी भाग को वो अटैक करती है, तो भी Lycopodium उसको सूट करेगी। मान लीजिए किसी को सिरदर्द हुआ लेफ्ट साइड में, करते करते वो फिर अब राइट साइड में आके बैठ गया, या फिर पेट दर्द हुआ लेफ्ट साइड में, अब वो स्टार्ट होते करते करते अब वो राइट साइड में होने लगा।
तो इस तरीके के केसेस में भी Lycopodium दिया जाता है और अल्टीमेटली बहुत फायदा पहुंचाता है। एक और खासियत होती है Lycopodium की, वो है 4 टू 8 पीएम एग्रीवेशन, यानी जब भी शाम होगी, शाम को 4 बजे से लेकर 8 बजे के बीच में उसकी प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। जैसे मान लीजिए सिर दर्द है या फिर बुखार है या फिर पेट में दर्द है, पैरों में दर्द है, प्रॉब्लम चाहे कोई भी हो, लेकिन उसके जो बढ़ने का समय है यानी उसके बढ़ जाने का समय है वो 4 से 8 के बीच में होता है। ऐसे पेशेंट्स को Lycopodium काफी अच्छा सूट करेगी। फ्रॉम टॉप टू बॉटम, यानी कि जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो ज्यादातर पेट के लोअर पार्ट में होती हैं, यानी कि जो हमारी एब्डोमिनल का लोअर एरिया होता है, जहां हमारा यूरिनरी ब्लैडर होता है, जहां सेक्सुअल ऑर्गन्स होते हैं, उस एरिया में ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है। यानी कि गैस की प्रॉब्लम हो गई, यूरिनरी कंप्लेंट्स हो गई, किडनी स्टोन्स हो गए, प्रोस्टेट की प्रॉब्लम है, इम्पोटेंसी, इन सभी प्रॉब्लम्स में Lycopodium एक रामबाण की तरह काम करती है। कुछ कुछ मेन चीजें मैं आपको Lycopodium के बारे में बताना चाहूंगी कि Lycopodium के माइंड की अगर बात की जाए, उसके अगर व्यवहारिक लक्षणों के बारे में बात की जाए तो वो बहुत डरा हुआ होता है, अंदर से बहुत एप्रीहेंसिव टाइप का होता है। मान लीजिए कि जो पब्लिक स्पीकर हैं, पॉलिटिशियंस हैं, सिंगर्स हैं, टीचर्स हैं, उन्हें मालूम है कि हमें क्या पढ़ाना है, क्या बोलना है, कौन सा गाना गाना है, लेकिन स्टेज पर जाने से पहले वो इतने डरे होते हैं कि शायद हमसे ये काम नहीं हो पाएगा। लेकिन इसकी सबसे बड़ी ब्यूटी क्या है, Lycopodium की ब्यूटी क्या है कि वो जब काम करना शुरू करेगा तो उस काम को बेहतरीन ढंग से परफॉर्म करता है। यानी अंदर से तो डरा है, लेकिन जो परफॉर्मेंस है वो नंबर 1 है। ये एक बहुत बड़ी खासियत होती है Lycopodium की। इसके अलावा जो, जैसे मान लीजिए पेशेंट जो होता है वो जब सुबह उठता है तो बिल्कुल फ्रेश महसूस नहीं करता है, कितना भी सोया है लेकिन सुबह उठेगा तो सिर में हमेशा भारीपन लगेगा, उदासी सी लगेगी कि सुबह उठते ही उसे लगेगा कि ये क्या हो गया मेरे साथ, या फिर उसको चक्कर आने लगते हैं। इस तरीके के सिम्टम्स भी Lycopodium पेशेंट्स के अंदर देखे जाते हैं। हेडेक बहुत स्ट्रांग होता है, सिर दर्द बहुत तेज होता है और खांसने पर तो ऐसा लगता है कि जैसे सिर मानो फट ही जाएगा। नाइट ब्लाइंडनेस यानी रतौंधी, रतौंधी की भी ये बहुत अच्छी Lycopodium एक दवा है। जिन लोगों को रात में नहीं दिखाई देता है विटामिन ए डेफिशिएंसी की वजह से, उनको Lycopodium जड़ से ठीक करने का काम कर सकती है। एक और बहुत बड़ा पिक्यूलियर सिम्टम जो Lycopodium पेशेंट्स में देखने को मिलता है, जिसे हम देखने मात्र से ही एक बार में वो सिम्टम देख लेंगे और Lycopodium उसको दे देंगे, वो ये कि जब वो व्यक्ति सोता है तो उसकी आंखें आधी खुली रहती हैं। यानी कि जब आप उसको देखेंगे तो आपको लगेगा कि इसकी तो आंखें बंद ही नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोग आपने देखे भी होंगे, सुने भी होंगे। ऐसे लोगों को तो आंख बंद करके अगर Lycopodium दे दी जाए तो उनको बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों चलिए अब बिना देरी के बात कर लेते हैं एब्डोमिनल सिम्टम की, जो इसके सबसे प्रमुख सिम्टम्स में से एक है।
एब्डोमिनल सिम्टम्स की अगर बात की जाए तो उसे भूख तो बहुत लगी है, बहुत ज्यादा उसको लगता है क्या खा लें, लेकिन जब खाने बैठेगा तो सिर्फ एक या दो कौर में ही उसका पेट भर जाएगा। वन और two mouthfuls fill up the throat, ऐसे लगेगा कि पूरा गले तक उसने खा लिया है, पूरा गले तक भर गया है एक या दो कौर में। जो भी खाएगा उसके बाद पेट बहुत बुरी तरह से फूल जाता है और उसको अजीब सी खट्टी डकारें आने लगती हैं। कुछ भी खाया खट्टी डकार आने लगी, और जो कुछ भी खाया है उसकी जो जलन होती है, उसकी जो खट्टी डकारें इरप्टेशंस होती हैं, वो सीधे गले में जाके वो जलन बरकरार रहती है। इस तरीके के एब्डोमिनल सिम्टम्स अगर दिखाई देते हैं, चाहे वो पेप्टिक अल्सर का केस हो, आईबीएस का केस हो, सीलिएक डिजीज का केस हो, क्योंकि ये सारे सिम्टम्स तो आ सकते हैं किसी भी प्रॉब्लम में, डायग्नोसिस चाहे कोई भी हो, अगर ये सिम्टम मिलता है तो Lycopodium उसको जड़ से ठीक कर सकती है। इसी की तरह से मिलते जुलते सिम्टम्स हमारे लिवर के केस में भी मिलते हैं। लिवर के केस में हमें क्या मिलेगा कि एसाइटिस देखने को मिलता है, यानी कि पेट में ड्रॉप्सी यानी कि पानी भर जाता है और लिवर की कंप्लेंट्स की वजह से, हेपेटिक एनलार्जमेंट की वजह से पेट में काफी ज्यादा मात्रा में फ्लूइड कलेक्शन हो जाता है। इस केस में भी Lycopodium काफी अच्छा काम करती है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं उसके यूरिनरी कंप्लेंट्स के बारे में। यूरिनरी कंप्लेंट्स की अगर बात की जाए तो यूरिन में रेड सेडिमेंट दिखाई देता है। रेड सेडिमेंट का मतलब होता है जैसे कि जब यूरिन करने पर जो यूरिन दिखाई देती है तो ऐसा लगता है कुछ लाल रेत जैसे कण जम गए हों। ये एक बहुत पिक्यूलियर सिम्टम होता है यूरिनरी कंप्लेंट्स का Lycopodium के केस में। और इस तरीके का सिम्टम अगर दिख रहा है जहां पे रेड सेडिमेंट आपको यूरिन में आ रहे हैं, वहां पर भी अगर हम Lycopodium की मात्र दो या तीन खुराक भी दे देते हैं तो वो पेशेंट जड़ से ठीक हो जाता है। ये चीजें चाहे तो सिस्टाइटिस में हो सकती हैं या फिर रीनल कैलकुलाई के केस में किडनी में पथरी हो तो भी हो सकती हैं, या फिर अन्य कोई यूरिन की कंप्लेंट हो, किडनी से रिलेटेड कोई कंप्लेंट हो तो इसमें ये सिम्टम आ सकता है। एक और बहुत बड़ा पिक्यूलियर सिम्टम होता है कि जब भी Lycopodium का पेशेंट यूरिन करने के लिए जाता है तो उसको राइट साइडेड बैक एक होता है, यानी कि शरीर के दाहिने भाग में उसको बहुत तेज दर्द होता है और जैसे ही वो यूरिन कर लेता है वैसे ही वो दर्द खत्म हो जाता है। छोटे बच्चे जब वो यूरिन करने के लिए जाते हैं तो बहुत तेज उनके पेट में दर्द होता है, जैसे ही यूरिन कर लेते हैं वो दर्द समाप्त हो जाता है। ये किडनी स्टोन्स के केस में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, या फिर अगर सिस्टाइटिस का केस हो, पेशाब की थैली में अगर सूजन हो, यूटीआई हो, या फिर किडनी से संबंधित कोई बीमारी हो तो उसमें इस सिम्टम के आधार पर भी मेडिसिन दी जाती है Lycopodium, और ये काफी तेजी से उसको आराम दिला सकती है।
दोस्तों, मेल सिम्टम्स की अगर बात की जाए, अगर पुरुषों की बात की जाए, तो ये इम्पोटेंसी की बहुत अच्छी दवा है। प्री मैच्योर इजैकुलेशन यानी कि सीमेंट का डिस्चार्ज हो जाता है, उस सिम्टम में भी Lycopodium ना सिर्फ उस व्यक्ति के सिम्टम को आराम दिलाती है बल्कि इस प्रॉब्लम को जड़ से भी खत्म कर सकती है। Pre mature signs of ageing, एक और बहुत बड़ी खासियत Lycopodium की यह है कि व्यक्ति तो कम उम्र का है लेकिन बदलाव ऐसे दिखाई देते हैं जैसे कि मानो को कोई वो बुजुर्ग हो। बाल समय से पहले सफेद होने लगते हैं, बाल जरूरत से ज्यादा झड़ने लगते हैं, शरीर की जो स्किन होती है उसमें कोई चमक नहीं होती है, उसमें कोई भी आपको ग्लो नजर नहीं आता है और शरीर बहुत ही थका थका महसूस होता है। माथे के ऊपर आपको लाइंस दिखाई देती हैं, जैसे लगता है कि बहुत डीप फरोज यहाँ पे दिखाई देते हैं, यानी कि मात्र देखने से ही हम Lycopodium के पेशेंट्स को अंदाजा लगा लेते हैं कि इनको इनका कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन है और कौन सी दवा सबसे ज्यादा इनको सूट करेगी। यहीं पे होम्योपैथी की सबसे बड़ी ब्यूटी है कि आप इन लक्षणों को पकड़ के आप सोचेंगे कि इन लक्षणों की क्या महत्व है। लक्षणों का महत्व ये है, इन लक्षणों को अगर हम पकड़ लेते हैं तो आपके अंदर पैथोलॉजी जो भी चल रही हो, अगर कोई एबनॉर्मल पैथोलॉजी है जो आपकी बीमारी का कारण है, उनके आधार पर भी अगर Lycopodium दी गई है तो उस व्यक्ति की बीमारी चाहे कोई भी हो, उसको ये जड़ से हटाने का काम करती है। और इसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर ये मेडिसिन आपको बताई जा रही है। और यही मेरा उद्देश्य है कि किसी भी बीमारी को आप टालते मत जाइए, आप उसको दिन पर दिन पुराना मत करते जाइए, बल्कि आप होम्योपैथी अपनाइए और अपनी जो भी बीमारियां हैं, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, उसको जड़ से ठीक करिए। चलते चलते बात कर लेते हैं इसकी पोटेंसी के बारे में, यानी किस पावर में ये इस्तेमाल की जानी चाहिए। तो इसका भी एक रूल है कि Lycopodium मेडिसिन को बहुत जल्दी जल्दी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस मेडिसिन को हमेशा आपको डॉक्टरी सलाह के अनुरूप ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि इसको बार-बार रिपीट करने से इसका कोई ज्यादा प्रभाव आपको दिखाई नहीं देगा। यानी कि कुछ इसकी खुराक सही तरीके से अगर मॉड्यूलेट की जाती है, बीमारी के अनुरूप अगर सही तरीके से इसकी खुराक को दिया जाता है, दो चार पांच या इस तरीके से खुराक दी जाती है, तभी जाके इसकी जो असल जो इसकी एसेंस है, इसका जो असल जो ब्यूटी है वो देखने को मिलती है और नतीजा ये होता है कि वो व्यक्ति अपनी बीमारी से मुक्ति पा जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही जानकारी वर्धक रहा होगा, आपने आज कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली में, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलूंगी आपसे फिर कुछ ऐसा ही जानकारी वर्धक कंटेंट लेके, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।